ओम नमो भगवते रामकृष्णाय। मेरा भारत, अमर भारत, स्वामी विवेकानंद, पृष्ठ संख्या 11 पेज नंबर 11 पैराग्राफ नंबर चार। स्वामी जी कहते हैं हाँ मेरे बंधुओं, यही हमारे देश का गौरवमय भाग्य है कि सुदूर अतीत में उपनिषदों के काल में ही हमने संसार के समक्ष एक चुनौती रखी थी। न प्रजया धनेन त्यागे नैके अमृतत्व मानशु न तो संतानों द्वारा और न ही संपत्ति के द्वारा, बल्कि केवल त्याग द्वारा ही अमृतत्व की प्राप्ति होती है। एक एक कर कई राष्ट्रों ने इस चुनौती को स्वीकार किया और अपनी शक्ति भर संसार की इस पहेली को कामनाओं के स्तर पर सुलझाने का प्रयत्न किया। वे सभी अतीत काल में असफल रहे। पुराने राष्ट्र शक्ति तथा धन की लोलुपता से उत्पन्न होने वाले पापाचार और दुखों के बोझ से दबकर मिट गए और नए राष्ट्र डगमगाते कदमों से पतन की ओर बढ़ रहे हैं। इस प्रश्न का हल होना अभी भी बाकी है कि शांति की जय होगी या युद्ध की, सहिष्णुता की विजय होगी या असहिष्णुता की, भलाई की विजय होगी या बुराई की, शरीर की विजय होगी या बुद्धि की, सांसारिकता की विजय होगी या आध्यात्मिकता की। हमने तो युगों पहले ही इस प्रश्न का हल ढूंढ लिया था और सौभाग्य या दुर्भाग्य के बीच हम अपने उसी समाधान पर दृढ़ता पूर्वक डटे हैं और चिरकाल तक उसी पर अटल रहने को कृत संकल्प है। हमारा समाधान है असंसारिकता, आध्यात्मिकता, त्याग। हमारा समाधान है असांसारिकता।
आध्यात्मिकता, त्याग। मानव जाति का आध्यात्मिकरण यही भारतीय जीवन रचना का प्रतिपाद्य विषय है। यही उसके अनंत संगीत का मूल सुर है। यही उसके अस्तित्व का मेरुदंड है। यही उसके जीवन की आधारशिला और उसके अस्तित्व का एकमात्र हेतु है। चाहे तातारों का शासन रहा हो या तुर्कों का, चाहे मुगलों ने राज्य किया हो या अंग्रेजों ने, परंतु अपने इस सुदीर्घ जीवन प्रवाह में भारत कभी भी अपने इस मार्ग से विचलित नहीं हुआ है। परंतु अपने इस सुदीर्घ जीवन प्रवाह में भारत कभी भी अपने इस मार्ग से विचलित नहीं हुआ है। To be continued. Om Shanti Shanti Shanti. Hari ओम तत्सत। श्रीरामकृष्णार्पणमस्तु।